Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to current affairs logics. Morning हो गई है फ्रेंड्स, मैं आप सभी के लिए लेके आ गई हूँ आज का डेली Current Affairs का session. इस वीडियो में हम कवर करेंगे 29 जून के फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। और फ्रेंड्स Current Affairs के क्वेश्चंस के बाद हम लोग कवर करने वाले हैं इस वीडियो में Static GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इसका जो पीडीएफ है वो आप लोग को मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल से, जिसका नाम है Current Affairs Logics. तो आप फ्रेंड टेलीग्राम पर सर्च करके भी हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है वहाँ से भी आप हमारे इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट ग्रुप है आपके एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि यहाँ पे आपको पीडीएफ्स तो मिलती ही मिलती हैं, आपको यहाँ पे क्विज भी कराया जाता है ताकि आप अपने क्वेश्चंस को फिर से एक बार रिवाइज कर सकें। सो चलिए फ्रेंड्स, आज के इंपॉर्टेंट session को शुरू करते हैं एक मोटिवेशन कोट से। Don't stop when you are tired, stop when you are done. कभी भी देखिए रुके ना, मतलब जब आप थक जा रहे हैं ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल छोड़ दें किसी चीज़ को या उसमें रुक जाएं। थोड़ा सा आप रेस्ट कर सकते हैं अगर आप कभी थक ज़्यादा गए हैं, लेकिन हाँ आप किसी भी काम को छोड़ें ना जब तक आप उसे पूरा नहीं कर लेते, क्योंकि अगर आप उसे छोड़ देंगे तो आप अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाएंगे, जो आपका सक्सेस का रास्ता है उसे कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। सो फ्रेंड चलिए पहले शुरू करते हैं एक इंपॉर्टेंट डे से। सो आज का इंपॉर्टेंट डे है नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, और ये दिन मनाया जाता है 29 जून को। फ्रेंड्स ये दिन सेलिब्रेट करते हैं। 29 जून को इसलिए सेलिब्रेट किया जाता है, इस दिन देखिए ऑनर किया जाता है remarkable contribution of the famous Indian scientist and statistician P C Mahalanobis. तो पी सी महालनोबिस जो हैं इनको सम्मान दिया जाता है इस दिन, जो इनका रिमार्केबल कंट्रीब्यूशन रहा है in the field of economic planning और स्टैटिस्टिकल डेवलपमेंट में, और इनके जो भी योगदान है उस योगदान को ऑनर करने के लिए, सम्मान करने के लिए जो है ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। प्रोफेसर प्रशांत चंद्र महालनोबिस को कहा जाता है फादर ऑफ इंडियन स्टैटिस्टिक्स। ठीक है, ये पॉइंट अच्छे से याद रखिएगा कि फादर ऑफ इंडियन स्टैटिस्टिक्स किसे कहते हैं, पी सी महालनोबिस को। नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे जो है पहली बार मनाया गया था 29 जून 2007 को, और इस बार के इसकी थीम है use of data for decision making. तो अच्छी है देखिए, थीम छोटी है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी आपके एग्जाम के लिए। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं आप फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से। सो पहला क्वेश्चन है देखिए, in June 2024 Mazagon Dock Ship Builders has been granted Navratna status by the Department of Public Enterprises. It is now the dash PSU in the country to receive this status. अभी देखिए हाल ही में जो मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स है इसे अभी नवरत्न का जो है वो दर्जा दिया गया है।
अब यह अब तक का दर्जा पाने वाला देश का कौन सा पीएसयू है? पब पीएसयू, ठीक है, हमें बताना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा राइट आंसर है एटीन्थ। तो मेजागॉन जो डॉक शिप बिल्डर्स है ये अब तक का देखिए ये दर्जा पाने वाला, यानी नवरत्न स्टेटस पाने वाला ये एटीन्थ नंबर का जो है वो पीएसयू है। नवरत्न कंपनी जो है फ्रेंड्स केंद्र सरकार की मंजूरी के बिना ही एक हज़ार करोड़ रुपए तक का जो है वो इन्वेस्ट कर सकती है। तो एक हज़ार रुपये का अगर उसे कहीं भी इन्वेस्टमेंट करना है देखिए किसी भी नवरत्न कंपनी को, तो उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई भी अप्रूवल की ज़रूरत नहीं होती है उन्हें। अगला क्वेश्चन है, which union territory has recently achieved full functional literacy under the Ullas Nav Bharat साक्षरता कार्यक्रम? किस केंद्र शासित प्रदेश ने हाल ही में देखिए उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम के तहत पूर्ण कार्यात्मक साक्षरता हासिल की है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी लद्दाख। तो लद्दाख ने अभी रिसेंटली जो है अचीव किया है फुल फंक्शनल लिटरेसी को। उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम और जो न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम जिसे हम एन I L P कहते हैं, ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है, यानी केंद्र सरकार की जो है स्पॉन्सर्ड स्कीम है। इम्प्लीमेंट इसे किया गया है 2022 से लेके कब तक, 2027 तक। अब देखिए इसका उद्देश्य क्या है, तो इसका उद्देश्य है ये है कि दोज एडल्ट्स जिनकी एज 15 साल या उससे अबव है, फ्रॉम ऑल बैकग्राउंड, किसी भी बैकग्राउंड से, who could not get due schooling, जिन्हें देखिए स्कूलिंग शिक्षा नहीं मिल पाई, और उनको सोसाइटी यानी जो हमारी समाज है उसकी मुख्य धारा में लेके आना है, ताकि वो हमारी जो कंट्री की ग्रोथ स्टोरी है, जो हमारे देश की डेवलपमेंट स्टोरी है, उसमें अपना अधिक योगदान दे सके। तो उनको एम्पावर करना, उन अडल्ट्स को एम्पावर करना जो है ये उद्देश्य है उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम और न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, which of the following will build 650 crore rupees museum of temples in Ayodhya? निम्नलिखित में से कौन देखिए अयोध्या में 650 करोड़ रुपए की लागत से मंदिर संग्रहालय का निर्माण करेगा? तो यहाँ पे कौन सी कंपनी है बताना है फ्रेंड्स, तो कंपनी है टाटा सन्स। तो टाटा सन्स जो है वो म्यूजियम ऑफ टेम्पल्स को बिल्ड करेगी और कौन से शहर में, ये भी हमें याद रखना है फ्रेंड्स, अयोध्या शहर में। सो जो है प्लान, अगर बात करें गवर्नमेंट का प्लान क्या है देखिए यूपी गवर्नमेंट का, तो ये योजना थी कि देश के जो भी फेमस टेम्पल्स हैं उनकी जो हिस्ट्री रही है, उनका जो आर्किटेक्चर रहा है उसको शोकेस किया जाए। तो ये जो म्यूज़ियम ऑफ टेम्पल्स है उसमें जितने अलग-अलग देखिए टेम्पल्स होंगे उनकी हिस्ट्री के बारे में यहाँ देखने को मिलेगा, उनका जो आर्किटेक्ट है उसके बारे में आपको यहाँ पे नॉलेज मिल देखने को मिलेगी। यूपी जो है फ्रेंड्स, यूपी की कैपिटल लखनऊ है। देखिए सीएम योगी आदित्यनाथ और गवर्नर है यहाँ पे आनंदीबेन पटेल।
अगला क्वेश्चन है, first international dairy federation Asia Pacific summit has been organised in which city? पहला जो अंतर्राष्ट्रीय डेयरी फेडरेशन एशिया प्रशांत शिखर सम्मेलन हुआ है, ये सम्मेलन के शहर में आयोजित किया गया। तो फ्रेंड्स ये सम्मेलन हुआ है कहाँ पे? कोची, केरला का शहर है कोची, जहाँ पे ये सम्मेलन हुआ है। इस सम्मेलन की देखो थीम क्या रही है, farmer centric innovations in dairying. इस इवेंट में जो ग्लोबल डेयरी सेक्टर है, जो वैश्विक देखिए डेयरी सेक्टर है, वहाँ से जो लीडर्स हैं, वहाँ के जो एक्सपर्ट हैं, उनको एक साथ लाया गया है और काफ़ी ज़्यादा जो है वो विचार विमर्श किया गया है डेयरी सेक्टर को लेके। तो ये पहला ही international dairy federation Asia Pacific summit हुआ था, तो इसलिए याद रखेंगे फर्स्ट एडिशन है और पहला ही एडिशन फ्रेंड्स कहाँ पे हुआ है? कोची शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the headquarter of the National Highways Authority of India? तो भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग जो प्राधिकरण एन एच ए आई है, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? फ्रेंड्स इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है, न्यू दिल्ली में है। अभी इससे रिलेटेड हमें एक न्यूज़ याद रखनी है, एन एच ए आई की अभी एक न्यूज़ आई थी, वो क्या है देखिए न्यूज़। सो न्यूज़ है देखिए एन एच ए आई जिसे हम कहते हैं national highway authority of India, और दिल्ली का देखिए जो Indraprastha institute of information technology है, इन्होंने अभी मिलकर एक एम ओ यू साइन किया है। क्यों ये एम ओ यू साइन हुआ है? To enhance road safety by developing artificial intelligence. Artificial intelligence को डेवलप करके सड़क सुरक्षा बढ़ाने के लिए जो है एन एच ए आई और दिल्ली के Indraprastha institute of information technology ने किया है समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर। तो इसलिए ये न्यूज़ में रही थी, तो एन एच ए आई के बारे में याद रखिएगा फ्रेंड्स। ये जो एम ओ यू साइन हुआ था इसमें इसका उद्देश्य क्या था देखिए कि जो हमारे नेशनल हाईवेज़ होते हैं उन पर जो रोड साइंस होते हैं तो उन पे रोड साइंस की अवेलेबिलिटी में सुधार किया जाए और उसके लिए ए आई टेक्नोलॉजी को यूज़ किया जाए। एन एच ए आई जो है इसका पूरा नाम है national highways authority of India. इसकी स्थापना हुई थी 1995 में, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और चेयरमैन है Santosh Kumar Yadav. Next question, Hemis festival is related to which state? Hemis महोत्सव किस राज्य से संबंधित है? तो फ्रेंड्स इसका संबंध है लद्दाख यूनियन टेरिटरी से। तो हेमिस जो फेस्टिवल है सेलिब्रेट किया गया है देखिए लद्दाख में। हेमिस एक वाइब्रेंट सेलिब्रेशन है तिब्बतन बुद्धिज्म का, जो कि एनुअली लद्दाख में सेलिब्रेट किया जाता है। ऑल्सो इसे देखिए हेमिस सेचू के नाम से भी जो है इस फेस्टिवल को जाना जाता है। तिब्बती बौद्ध धर्म में जो उनके पूजनीय गुरु पद्म संभव है, उनकी जयंती यानी उनकी बर्थ एनिवर्सरी के उपलक्ष्य में जो है हेमिस फेस्टिवल को मनाती हैं।
चलिए फ्रेंड्स, यहाँ से ना अभी रिसेंट के फेस्टिवल और फेयर्स को रिवाइज कर लेते हैं थोड़ा सा। सो देखिए, अभी इंडियन आर्ट फेस्टिवल जो है ये हैदराबाद में सेलिब्रेट किया गया। सागा दवा फेस्टिवल मनाया गया सिक्किम में। इसके बाद देखिए कुथांडवर फेस्टिवल मनाया गया तमिलनाडु में। एथनिक ममानी फेस्टिवल सेलिब्रेट हुआ लद्दाख। तावी फेस्टिवल सेलिब्रेट हुआ जम्मू कश्मीर में। चपचारकुट फेस्टिवल मनाया गया मिजोरम में। दिव्य कला मेला सेलिब्रेट किया गया है अगरतला त्रिपुरा में। और ग्यारहवां इंटरनेशनल पपेट फेस्टिवल जो है फ्रेंड्स ये कब कहाँ मनाया गया है? तो ये फ्रेंड्स चंडीगढ़ में सेलिब्रेट किया गया है। तो फेयर एंड फेस्टिवल जो टॉपिक है फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए फ्रेंड्स बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन है who has been appointed as a new president of the Professional Golf Tour of India. So Professional Golf Tour of India के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स इस पद पर कौन अपॉइंट हुए हैं? आंसर है यहाँ पे कपिल देव जो है फ्रेंड्स इनको अपॉइंट किया गया है। इसी के साथ फ्रेंड्स बात करें कुछ और रिसेंट अपॉइंटमेंट्स के बारे में। सो भी इंडिया बुलियन ज्वेलर्स एसोसिएशन के वाइस प्रेसिडेंट कौन बने हैं? Aksha Mohit Kamboj. Department of consumer affairs में डायरेक्टर बने हैं मृणाल कुमार दास। ट्राई जो है फ्रेंड्स इसकी सेक्रेटरी बने हैं अतुल कुमार चौधरी। बीएसएनएल भारत संचार निगम लिमिटेड के डायरेक्टर बने Sudhakar Rao Papa. And Global Wind Energy Council India के चेयरमैन बने हैं गिरीश तांटी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है who has been honoured with the prestigious PEN Pinter Prize 2024 for her unflinching and unswerving writings. तो इनके देखिए अडिग और अटल जो इनका लेखन रहा है उसके लिए जो प्रतिष्ठित पेन पिंटर पुरस्कार है इससे किसे सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट प्राइज है, देखिए याद रखेंगे। तो पेन पिंटर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है फ्रेंड्स किसे? अरुंधति रॉय को। तो फेमस ऑथर हैं अरुंधति रॉय जिनको ऑनर किया गया है प्रेस्टिजियस पेन पिंटर प्राइज से। इस प्राइज़ की शुरुआत कब हुई थी? देखिए 2009 में चैरिटी इंग्लिश पेन के द्वारा जो है इस, इस प्राइज़ को शुरू किया गया था। ये जो प्राइज़ है ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यानी जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है उसकी रक्षा करता है और नोबेल पुरस्कार विजेता जो, जो नाटककार थे हैरोल्ड पिंटर, इन्हीं की मेमोरी में, इन्हीं की याद में जो है इस प्राइज़ को शुरू किया गया था, आप कह सकते हैं, या इन्हीं की याद में जो है ये लिटरेचर का सम्मान करता है ये प्राइज़। तो आप ये याद रख लीजिएगा कि इसकी शुरुआत कब हुई थी? 2009 में।
चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको 2024 के कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स भी रिवाइज करा देती हूँ। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले देखिए विटली गोल्ड अवार्ड, जिसे ग्रीन ऑस्कर भी कहा जाता है, ये अवार्ड किसने मिला है? डॉक्टर पूर्णिमा देवी वर्मन को। गोल्डमैन एनवायरमेंटल प्राइज 2024 मिला आलोक शुक्ला को। Manipal academy of higher education के द्वारा ऑनरी डॉक्टरेट, ये जो ऑनर दिया गया है ये दिया गया है वी कामत को। 2024 का कैम्ब्रिज डेडिकेटेड टीचर्स अवार्ड ये किसे मिला है? जीना जस्टिस को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in June 2024 Sanjana Thakur won the 2024 Commonwealth short story prize for her story dash. Sanjana Thakur को देखिए 2024 के राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार ये इन्होंने ये प्राइज़ जीता है। यहाँ पूछा है कि कौन सी स्टोरी के लिए, इनकी कौन सी स्टोरी है जिसके लिए उनको ये प्राइज़ मिला है, तो इनकी स्टोरी का नाम है ऐश्वर्या राय। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ स्टोरी याद रखिएगा, ऐश्वर्या राय स्टोरी के लिए इनको 2024 का राष्ट्रमंडल कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज़ जो है इन्होंने जीता है। इस प्राइज़ को जीतने वाली संजना ठाकुर तीसरी इंडियन है। इससे पहले देखिए कृतिका ठाकुर, कृतिका पांडे ने ये प्राइज़ जीता था 2020 में, उनकी story the great Indian tea and snakes, और 2016 में ये प्राइज़ जीता था किसने? पराशर कुलकर्णी ने, और स्टोरी का नाम क्या है उनकी? काउ एंड कंपनी। तो संजना ठाकुर जो हैं इस प्राइज़ को जीतने वाली तीसरी भारतीय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है Anush Agarwal who was seen in news for achieving a remarkable achievement is associated with which of the following sport. तो अनुष अग्रवाल जो बात करें ये किस खेल से जुड़े हैं, तो इनका जो संबंध है वो है घुड़सवारी यानी इक्वेस्ट्रियन से। अब न्यूज़ क्या रही है देखिए, so equestrian federation of India ने जो है सिलेक्ट किया है अनुष अग्रवाल को to represent the country in the dressage event at the upcoming Paris Olympic. आने वाला जो पेरिस ओलंपिक्स में उसमें जो ड्रेसाज इवेंट होगा, ड्रेसाज जो स्पर्धा होगी, उसमें इंडिया को रिप्रेजेंट देखिए कौन करने वाले हैं, अनुष अग्रवाल करने वाले हैं। सो ओलंपिक्स में देखिए ड्रेसेज इवेंट जो है उसमें ये इंडिया की पहली, मतलब अभी तक की जो है वो ओलंपिक्स में पहली बार ऐसी है कि इंडिया को भी इसमें एंट्री मिली है। तो इसलिए या नाम याद रखिएगा कि किसे एंट्री मिली है, अनुष अग्रवाल को। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के डेली Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। नाउ बात कर लेते हैं Static GK के क्वेश्चंस। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the name of the compound having the formula C S three C S two O H. तो यहाँ बताना है कि निम्नलिखित में से किस यौगिक का नाम है C H three C H two O H. तो ये जो फॉर्मूला है ये किसका है, इथेनॉल का देखिए फ्रेंड्स ये फॉर्मूला है, या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं C two H five O H. Ethanol जो है फ्रेंड्स इसको प्रोड्यूस किया जा सकता है शुगर केन यानी गन्ना, मेज, वीट जिसमें भी हाई स्टार्च कंटेंट होता है उससे जो है प्रोड्यूस कर सकते हैं इथेनॉल को। नेक्स्ट फ्रेंड्स, अगर बाकी ऑप्शंस की बात करें, एसिटिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है? C H three C O O H. Chloroform की बात करते हैं तो इसका फॉर्मूला होता है C H C L three और मीथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर। तो इस तरह से जो है आप लोगों से किसी भी केमिकल फॉर्मूला से केमिकल नाम पूछ सकते हैं या केमिकल नाम से फॉर्मूला भी पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which among the following is the non biodegradable waste. निम्नलिखित में से कौन सा गैर जैव निम्नीकरणीय अवशिष्ट है? सही आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पे प्लास्टिक। प्लास्टिक जो है एक नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट है जिसे देखिए डिकम्पोज नहीं किया जा सकता, किसी भी नेचुरल केमिकल के द्वारा इसे डिसॉल्व नहीं किया जा सकता है। बाकी डेड एनिमल्स, वेजिटेबल, फ्लावर्स, ये सभी बायोडिग्रेडेबल वेस्ट हैं। अगला क्वेश्चन है, what is the SI unit of temperature. तापमान की देखिए एसआई इकाई क्या है? तो एसआई यूनिट है इसकी kelvin. Next question, which base is present in milk of magnesia. So milk of magnesia में देखिए कौन सा बेस प्रेजेंट होता है, तो इसमें होता है friends magnesium hydroxide. Next question है, anaemia is caused because of deficiency of which of the following. Anaemia जो है वो किसकी कमी के कारण होता है? तो आयरन की कमी के कारण जो है वो एनीमिया हो जाता है। एनीमिया एक डिसीज़ है जिसमें in total of red blood cell और हीमोग्लोबिन जो है हमारी ब्लड में उसमें मतलब कमी आ जाती है, तो उससे कहते, उस रोग को कहते हैं एनीमिया। तो फ्रेंड्स हमारे यहाँ पे कंप्लीट हो गए हैं सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। नाउ फ्रेंड्स मैं आपको कल के क्वेश्चंस थोड़े बहुत रिवाइज कराती हूँ, तो चलिए फ्रेंड्स हम कल के क्वेश्चंस को एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। Which country's spacecraft became the first to bring back samples from the far side of the moon? किस देश का अंतरिक्ष यान चंद्रमा के दूरस्थ भाग से नमूने लाने वाला पहला अंतरिक्ष यान बन गया? तो कौन सी कंट्री का स्पेसक्राफ्ट है ये? चाइना का। और इसका नाम क्या है? देखिए जो ये मिशन था इसका नाम है Chang'e six mission. Next question है, in June 2024 which country has become the hundredth country to join the International Solar Alliance as a full member? ISA में पूर्ण सदस्य के रूप में शामिल होने वाला सौवां देश कौन सा बन गया है? Paraguay. Which three countries are participating in the military exercise Freedom Edge? Freedom Edge में कौन से तीन देश भाग ले रहे हैं? साउथ कोरिया, यूनाइटेड स्टेट्स और जापान।
Next question, who has launched the national stop diarrhoea campaign in New Delhi? नई दिल्ली में देखिए राष्ट्रीय डायरिया रोको अभियान का शुभारंभ किसने किया है? आंसर है जेपी नड्डा ने। इंडिया का जो पहला Chadwick House navigating audit heritage museum है, देखिए इस म्यूजियम का उद्घाटन किस शहर में किया गया? Right answer is Shimla. Next है, which of the following has delivered the medium range microwave obscurant chaff rocket to the Indian Navy? तो किसने सौंपा है भारतीय नेवी को ये? आंसर इज डीआरडीओ ने। इंडियाज लार्जेस्ट लेपर्ड सफारी ये पब्लिक के लिए ओपन की गई है कौन से बायोलॉजिकल पार्क में? तो ये भारत की सबसे बड़ी तेंदुआ सफारी है और ये खोली गई है बानेरघट्टा बायोलॉजिकल पार्क में। Next question, which bank has launched a smart lock, जो कि एक नई सेफ्टी फीचर है आई मोबाइल पे के लिए। तो स्मार्ट लॉक जो है इस फीचर को लॉन्च किया है आईसीआईसीआई बैंक ने। Which bank has launched a new digital investment platform जिसका, जिसका नाम है फ्रेंड्स स्मार्ट वेल्थ। तो स्मार्ट वेल्थ नाम से जो ये नया डिजिटल निवेश प्लेटफॉर्म है इसे लॉन्च किया है एचडीएफसी बैंक ने। फ्रेंड्स ये थे हमारे आज के सारे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। क्लियर हो गए फ्रेंड्स सारे क्वेश्चन? चलिए कल के क्वेश्चंस में देखिए हमने आप लोग से टेस्ट में जो दो क्वेश्चन पूछे थे उसमें पहला क्वेश्चन था जो आर्टिकल 32 है, देखिए ये कौन से भाग से संबंधित है? तो इसका संबंध है पार्ट थर्ड से, जो है मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट्स। सेकंड था किस अमेंडमेंट जो है, कौन सा अमेंडमेंट है जिसने राइट टू एजुकेशन प्रोवाइड किया, शिक्षा का अधिकार, तो उसके लिए अमेंडमेंट हुआ था 86 अमेंडमेंट। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आप सभी ने देखिए दोनों क्वेश्चन के आंसर हमें दिए हैं बिल्कुल करेक्ट। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि फ्रेंड्स आप लोग डेली जो हम क्वेश्चंस पूछते हैं उनके आंसर आप लोग हमें ज़रूर बताया करें। तो आज के देखिए क्वेश्चंस में से पहला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में ही E Y world entrepreneur of the year का अवार्ड किसे मिला है? नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे, विश्व मस्तिष्क ट्यूमर दिवस ये किस दिन मनाया जाता है? तो आज के हमारे ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इनके आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ। इसी के साथ फ्रेंड डेली Current Affairs का session आज यहाँ पे कंप्लीट होता है। कैसा लगा फ्रेंड्स आपको आज का session? आई होप सो अच्छा लगा होगा, सारे क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हुए होंगे। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप लोगों से मैं अनदर इंपॉर्टेंट क्लास में मिलूंगी। Till then bye bye, take care, have a good day, thank you so much for watching this video.